नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूब चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पहली बार सेक्स करते समय रखें इन बातों का ध्यान दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं परिवार में आमतोर पर शारिरिक संबंधों की चर्चा कम ही होती है लेकिन इंटरनेट के जरिये जवाब मिलने से हाल ही में युवाओं में कुछ जागरूपता आई है लेकिन फिर भी उनमें अती जोश के कारण अकसर कई गलतियां हो जाती है पहली बार सेक्स के अनुभव को बनाना चाहते हैं, यादगार तो इन बातों का रखें खास ख्याल यहां तक कि अपनी शादी की पहली रात को भी वे कई सवालों से घिरे रहते हैं इसलिए आज भी बहुत से लोग इस बात को लेकर असमंजस में रहते हैं कि पहली बार सेक्स करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो आईए जानते हैं शादी करते समय और पहली बार सेक्स करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए अपने लिए सोचो पहली बार सेक्स करते समय अपने आप से पूछे कि क्या आप वाकई इसके लिए तयार है आप यह किसी दबाव में तो नहीं कर रहे हैं न याद रखें आप अपने रिष्टे में इस मुकाम तक तभी पहुँचते हैं जब आप इसके लिए बास्तव में तयार होते हैं इसलिए पहले मन से समबाद करें और फिर इस रिष्टे को अगले स्तर पर ले जाएं सुरक्षा मत भूलना आपका जीवन साथी कितना भी उच्साही क्यों न हो पहली बार में बिना सुरक्षा के सेक्स न करें आप अपने साथी के साथ चर्चा कर सकते हैं कि किस प्रकार की सुरक्षा का उप्योग करना है यदि यह आसान नहीं है, तो प्रतीक्षा करें, अपने साथी को रुखने के लिए कहें यदि आप असहज महसूस करते हैं या आपको सेक्स करने में कठिनाई होती है जब आप पहली बार सेक्स करते हैं, तो आप उद्साह खो देते हैं क्योंकि आप बहुत सी चीजे नहीं जानते हैं या सहज महसूस नहीं करते हैं लेकिन वे दोनों अपने आत्मविश्वास से निपटते हैं क्योंकि वे अपनी खेल गतिविधियों को शुरू करना चुनते हैं इसके बिना कुई भी इसका आनंद नहीं ले सकता दर्द कम होगा, पहले संभोग के दौरान दर्द हो सकता है लेकिन कुछ चीजे हैं जो आप दर्द को कम करने के लिए कर सकते हैं महिलाई सेक्स करने से पहले गर्म पानी से नहा सकती हैं इससे जन्नांगों को आराम मिलेगा इससे दोनों को कोई नुकसान नहीं होगा सभी विचारों को एक तरफ रख दें जब आप पहली बार सेक्स करते हैं तो अलग-अलग विचार आना सामान्य है लेकिन यहां आप दोनों के लिए बहुत खुशी का सरोथ हो सकता है इसलिए अपने दिमाग को शांत रखें और अपने पार्टनर पर ध्यान दें केवल शांत रहने और इससे निपटने से ही आप इसे बहतर अनुभव कर पाएंगे और एक खुशाल शादी कर पाएंगे तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवाद